आप देख रहे हैं News Beat Paras Jahanzeb के साथ।
कमीशन ना बना तो लॉकडाउन होगा, कमीशन बना तो बायकॉट होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चाहती क्या है और मियां Nawaz Sharif की सियासी तकरीर गलत बयानी क्यों नहीं है, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज News Beat में।
यही बेंच इस केस को सुने, कमीशन तो और टाइम लगा देगी, ये तो और लंबा खींच जाएगा।
हमारे सदर मुमलिकत ममनून हुसैन बहुत ही सादा और नफीस इंसान हैं, जो दिल में होता है छुपाते नहीं हैं, बल्कि दिल की बात ज़बान पर लाने से हिचकिचाते भी नहीं हैं। इसलिए कभी करप्ट लोगों के मनहूस चेहरों से कौम को डराते हैं और कभी करप्शन करने वाले बेशरम लोगों के फ़ख्र से चलने पर कौम को हया दिलाते हैं। और यही काम उन्होंने आज 9 दिसंबर इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे के दिन किया। लेकिन अफसोस की बात यह है कि आज ही के दिन ये फैसला हुआ है कि हमारी हुकूमत, हमारे वज़ीर आज़म और उनका खानदान करप्शन के इल्जामात को अपने साथ लेकर 2017 में कदम रखेंगे, सिर्फ इसलिए कि अदालत की नज़र में Imran Khan, मियां Nawaz Sharif की सियासी तकरीर, बयानात के तजादात के अलावा शरीफ खानदान की करप्शन के कोई भी ठोस सबूत नहीं दे सके। जबकि शरीफ खानदान दादा पोते की कहानी, कतरी शहजादे की मेहरबानी के अलावा अपनी मनी ट्रेल सामने लाकर अपनी शराफत साबित नहीं कर सका। लेकिन अब होगा क्या, क्योंकि न्यूज़ गेट स्कैंडल के बाद अपनी पहली रोनुमाई में साबिक वज़ीर इत्तलाआत परवेज़ रशीद ने वाज़े कर दिया है कि नून लीग Imran Khan को इस्तीफा तो दूर की बात है, मियां साहब की शेरवानी का टूटा हुआ बटन देने की भी रवादार नहीं है। सवाल यह है कि क्या Imran Khan ये सब शेरवानी का टूटा बटन लेने या पूरी शेरवानी लेने के लिए कर रहे हैं? सवाल ये भी है कि शरीफ खानदान के असासों की छानबीन का मुतालबा, वज़ीर आज़म पर लगने वाले करप्शन के इल्ज़ामात की तहकीकात का मुतालबा, वज़ीर आज़म की शेरवानी का मुतालबा क्यों समझा जा रहा है? और अगर इन मुतालबात का मकसद वज़ीर आज़म का मनसब ही है तो अब ये मुतालबा बिलावल भुट्टो जरदारी भी करने लगे हैं। लेकिन न जाने क्या वजह है कि वज़ीर आज़म इल्ज़ामात का दाग लगने वाली शेरवानी पहने रहने पर बज़िद हैं और बासठ तिरसठ का टेस्ट देने के लिए तैयार नहीं। कहीं किसी ने उनको बता तो नहीं दिया कि दाग तो अच्छे होते हैं। बहरहाल कप्तान अदालती कमीशन का बाइकआउट कर रहे हैं और कादरी साहब इसको खुदकुशी करार दे रहे हैं, तो फिर अब क्या होगा, इसी बारे में प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है PMLN से हमारे साथ मियां जावेद लतीफ़ साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से महरीन अनवर राजा साहिबा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन किया है शहरियार आफरीदी साहब ने, पाकिस्तान अवामी तहरीक से उमर रियाज अब्बासी साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपका। पहले एक ब्रेक, देखते रहिएगा News Beat.
प्रोग्राम शुरू करते हैं और आज सबसे पहले हमें मियाँ जावेद लतीफ़ साहब ये समझाएंगे कि नून लीग की डिक्शनरी में जो सियासी तकरीर है ये क्या होती है। चूँकि मियाँ साहब ये इसलिए भी समझना ज़रूरी है सर, चूँकि नून लीग कह रही है कि पार्लियामेंट में मियाँ साहब की जो स्पीच है वो सियासी तकरीर है, तो ज़रा समझाएंगे चूँकि आज आप लोगों ने इस पर बड़ा जोर भी दिया है, क्या होती है ये?
<laughs> पारस, बात यह है कि आप जब कोर्ट में सबूत के साथ जाते हो तो वो सबूत जो है उनको यकीनन सबूत ही समझा जाएगा।
जी
आप जब कंटेनर पर खड़े होकर बात करते हो, चौकों चौराहों में बात करते हो, वो बात और होगी। जब आप असेंबली फोरम पे बात करते हो तो यकीनन आप पूरे सबूत के साथ डिटेल वहाँ नहीं रख सकते, ना बात कर सकते हो।
ठीक,
आप यकीनन चंद बातों का इशारा दे सकते हो, चंद बातें कह सकते हो। वहाँ कोई आपने छः घंटे की स्पीच थोड़ी की है। ये हेयरिंग जो है ये आप पिछले डेढ़ माह से आप देख रहे हैं, ये हो रही है। यकीनन आप 25-30 मिनट की गुफ्तगू में ये सारी चीज़ें तो बयान नहीं कर सकते थे।
मियाँ जावेद लतीफ़ साहब एक सेकंड मैं आपको रोकूंगी, आपने जो बातें की जरा जरा सब पे बात करेंगे, लेकिन सर जरा सियासी तकरीर जो मियाँ साहब ने पार्लियामेंट में की है वो क्या होती है जरा वो समझाइए। चूंकि अनुशा रहमान ये कहती हैं कि सियासी तकरीर का मतलब ये नहीं है कि मियाँ साहब ने झूठ बोला है, तो हम तो ये कह ही नहीं रहे कि हमारे वजीर आजम ने झूठ बोला है, हम तो ये पूछ रहे हैं कि इसमें सच क्या है।
मैं तो यही आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ पारस, मैंने यही कहा कि असेंबली फोरम पे खड़े होकर जो गुफ्तगू की, क्या वो चार घंटे छः घंटे की गुफ्तगू थी? अब या आप देख लें जो हेयरिंग हुई है कोर्ट में, उसका टाइम पीरियड देख लें कि कितने टाइम में कितनी गुफ्तगू हो, हो सकी है वहाँ।
जी
अब मैं ये कहना ये चाहता हूँ कि बदकिस्मती ये है कि Imran Khan साहब एक तरफ ये कहते हैं कि मैं शहर बंद कर दूंगा इस्लामाबाद अगर कमीशन ना बना, और जब कमीशन बन गया तो कहते हैं कि जनाब अगर कमीशन बनाया गया तो मैं जनाब इस्लामाबाद फिर बंद कर दूंगा।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। हम्म हम्म आपकी
मैं ये कहना चाहता हूं कि खुदा के लिए जो आप अब खुद,
आपकी बातें बिल्कुल ठीक है, उन पे हम यकीन भी कर लेते, लेकिन मसला ये है मियाँ जावेद लतीफ़ साहब कि मियाँ साहब ने जो पार्लियामेंट में तकरीर की थी ना, जिसे आप लोग सियासी तकरीर कर रहे, कह रहे हैं, उसमें कतरी शहजादे का जिक्र नहीं था, अब वो आ गया है, ये कहाँ से आया है?
जी जी, मेरा ख्याल है पारस आप एक जगह रुक गई हैं, आप एक ही जुमला बार बार दोहरा रही हैं जो मैं आपको ये कर रहा हूँ।
इसलिए चूंकि आप समझाइए आज आप लोगों, इसलिए चूंकि समझाइए आज आप लोगों ने बड़ा जोर दिया है इसके ऊपर।
मेरी मैं यही तो अर्ज कर, मैं ये समझाने की भी अच्छा मेरी अर्ज तो सुन लेना।
जी जी जी।
मैं समझाने की शायद कोशिश तो कर रहा हूं मगर समझा नहीं पा रहा। मैं तो आपको ये कह रहा हूं कि आप असेंबली फोरम पे खड़े होकर 20 मिनट की 15 मिनट की गुफ्तगू करते हैं तो आप डेढ़ माह से एक कोर्ट में हेयरिंग आप देख रहे हैं तो इसका टाइम देखें कि कितने टाइम में कितनी गुफ्तगू हो सकी।
हम्म उसके लिए पहले खुद समझना जरूरी है। हम्म ठीक है।
यकीनन जब आप किसी फोरम पे जाएंगे तो वहां ही प्रूफ देंगे ना, सारी ये सबूत देंगे।
हम्म
तो ये सारी चीजें एक 20-25 मिनट की गुफ्तगू में तो नहीं की जा सकती थी। अब दूसरी बात, मेरी असल बात सुन लें। मैं ये कह रहा था ताकि आप दूसरों से ये क्वेश्चन कर सकें।
सुप्रीम कोर्ट से बड़ा कोई फोरम होता है वैसे मनी ट्रेल देने के लिए? ठीक है
मैं ये कहता हूं कि आप जब जी
जी जी सर, वैसे आपकी एक बात सिर्फ ये समझ में नहीं आ रही है कि मियां साहब ने जो बातें सुप्रीम कोर्ट, जो पार्लियामेंट में बातें की हैं वो सियासी तकरीर है, वहां पर उन्होंने सियासी बात की है, तो फिर नून लीग ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्यों कह रही है तजाद है?
जी आप क्या कह रहे हैं? हाँ मैं ये
और मियां साहब जो अवाम के सामने अपनी तकरीरों में इतने अवाम से वादे और दावे करते हैं, क्या वो भी सियासी है?
या अच्छा तजाद,
हम कैसे यकीन करें कि वो सियासी नहीं है? फिर वो हकीकी बातें कर रहे हैं अवाम से अपनी तकरीरों में।
हाँ मैं मैं ये मैं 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 उस तरह की बात नहीं कर रहा जिस तरह Imran Khan साहब कहते रहे कि सियासी बातें थी, पैंती पंक्चर और दूसरी तीसरी, ये सारी उन्होंने बातें उन्होंने की हुई हैं जो हम पे आज थोप रहे हैं, ये बातें तो खुद वो कर चुके हैं।
सियासी तकरीर तो आप ही लोग कह रहे हैं सर।
लेकिन पारस असल चीज है, एक सेकंड के लिए आप मुझे आप एक बात कर लेने दें।
जी
मैं ये कह रहा हूं कि असल इनका मसला ये है कि कभी कहते हैं कमीशन ना बना तो हम जनाब इस्लामाबाद लॉक कर देंगे, कभी अब आज आप कह रहे हैं कि कमीशन बनेगा तो हम इस्लामाबाद लॉक कर देंगे।
भाई मियाँ जावेद लतीफ साहब, मैं तो अभी कमीशन पे आई नहीं हूं। मैं फिर आप सवाल करूंगी, आप कहेंगे आप उसी पॉइंट के ऊपर खड़ी हुई हैं, आपने समझाया नहीं कि मियां साहब के अवाम के सामने हकीकी बातें करते हैं और अवाम के मुंतखब नुमाइंदों के सामने सियासी बातें करते हैं।
असल इनका मसला ये है जी
ये बात क्लियर नहीं हो रही थी, लेकिन अब मैं थोड़ा सा आगे चलती हूँ।
बात गलत है, बात गलत है ये। आप नहीं नहीं जो आप प्रजूम कर रही हैं, जो आप प्रजूम कर रही हैं वो गलत।
छह सवाल कर चुकी हूँ, छह सात अभी तक समझने के लिए।
मैं ये कह रहा हूं कि 20-25 मिनट की गुफ्तगू में आप क्या कुछ कह सकते हो?
ये मैं नहीं कह रही, अब देखें आपको असल चीज नहीं पता, ये मैं नहीं कह रही, ये आज नून लीग के रहनुमाओं ने बातें की हैं, आपके नुमाइंदे बात कर रहे हैं कि मियां साहब ने सियासी तकरीर की और सियासी तकरीर को ये मत समझे कि वो झूठ बोल रहे हैं।
आप छह दिन लगे रहो तो वो बातें और हैं, आप 25 मिनट की गुफ्तगू में करें तो वो बात और है। अच्छा आज अब आ जाएं,
थोड़ा सा आगे चलते हैं, चूंकि सबको शामिल करना है ना, फिर आप कहेंगे एक ही पॉइंट पे खड़े हुए हैं हम, पूरा प्रोग्राम शायद निकल जाएगा, ये पॉइंट क्लियर नहीं होगा।
मैं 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 मेरी ये सुन ले, मेरी मेरी अच्छा आप एक सेकंड, आप अगर कहते हैं कि लोगों ने, मुस्लिम लीग नून के लोगों ने ये गुफ्तगू की है, तो Imran Khan तो खुद कह रहे हैं भाई, Imran Khan तो खुद कह रहे हैं कि मैंने सियासी बात की थी, Nawaz Sharif ने तो ये बात नहीं की।
आपने नहीं सुनी सर? आपने शहरयार आफरीदी साहब, मैं जरा आगे बढ़ूंगी सर, लेकिन पहले इसी बात को, चूंकि नून लीग ये कह रही है कि मियां साहब ने आम फहम जबान में पार्लियामेंट से खिताब किया। सर, आम फहम जबान आप लोगों को समझने में क्या मसला है कि आप लोगों ने कहा कि ये तजाद है और आप इसको सबूत समझ के सुप्रीम कोर्ट में ले गए?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया पारस। पारस, किसी ने पूछा कि फितना क्या है? हर आदमी ने अपनी सोच के मुताबिक उसको डिफाइन किया।
जी
फितना उसे कहते हैं जब सच झूठ और झूठ सच बन जाए।
हम्म
Chief executive of a state एक कलम के एक जुम्बश से ज़िंदगी को मौत और मौत को ज़िंदगी में बदल सकता है।
चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ स्टेट, एक ऐसा ओहदा जो कि कौम की इज्जत और उसकी अलामत की निशानी होती है।
जी।
दो दफा कौम से टीवी पे खिताब किया, एक दफा on the floor of the house.
Parliament में।
जब अगर prime minister chief executive of state की बात अगर ये हो कि आर्ट ऑफ नेगोशिएशन में deception is the utmost priority, कौम को धोखा देना या बेवकूफ बनाना या घन चक्कर लोगों को घुमाना, तो फिर खुदा के लिए इस कौम पर अल्लाह ही रहम करे।
घुमाना, ये आपका मौकफ है, अदलिया ने ये फैसला नहीं दिया आफरीदी साहब।
नहीं नहीं नहीं, मैं अपनी बात कर रहा हूं, मैं अपनी बात कर रहा हूं।
ठीक ठीक
देखें, प्राइम मिनिस्टर ने क्या कहा, टीवी कौम से खिताब करते हुए हमारे पास एक दमड़ी भी नहीं रही। फिर प्राइम मिनिस्टर ने तीन एरियाज को ट्रायंगल बनाया, लंदन, जद्दा एंड दुबई।
ठीक,
कतर का नामो निशान नहीं, कतर निकल आया, ठीक है जी, उसको भी साइड पे रखते हैं।
सबूत नहीं है ये बन सका अदालत में।
नहीं नहीं, देखिए मेरी बात सुने, खुदा के लिए पारिस मेरी आपसे और तमाम एंकर से रिक्वेस्ट है कि इस तमाम हियरिंग्स में आप खुद जाएं, सीइंग is believing, ताकि आपको सुनने में मिले।
जी
मैं एक मैं एक पारिस मेरी बात सुने, नहीं, पढ़ने में, सुनने में और देखने में जमीन आसमान का फर्क है।
सर, ये कोई सत्तरवीं अठारहवीं सदी थोड़ी है कि अगर नहीं गए तो कुछ पता ही नहीं चलेगा। आप ठीक कह रहे हैं,
पारिस एक चीज मुझे बताएं, चार फ्लैट्स तो एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे थे आईसीआईजे से पहले, फिर जब एक्सेप्ट हुए, फिर मुझे ये बताएं, आए बाएं शाएं मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स आई औलादों की सबकी, इन तमाम चीजों को छोड़ दे, लास्ट हियरिंग में क्या कहा कि 1980 के दहाई में पर्चियां और पता नहीं क्या और क्या लेफ्ट, यानी किसी एंशिएंट सिविलाइजेशन की बात हुई, उसको उस उसके भी छोड़ दें।
ये सब तहकीकात होगी। ठीक है,
जब आपने मनी ट्रेल नहीं दिखाई, जब आपने मोस्ट इंपॉर्टेंट बात ये एक्सेप्ट कर ली कि प्राइम मिनिस्टर ने जो फ्लोर पे कहा उसकी ज्यादा वैल्यू नहीं है, तो what does it show?
हाँ।
It shows कि आपके पास कुछ नहीं है और onus of proof is on defendant.
बिल्कुल ठीक।
ये सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस, चीफ जस्टिस साहब ने कहा।
एक बात ठीक सर, आपने इस बात को क्लियर किया, लेकिन एक बात जो मियां जावेद लतीफ साहब ने अपनी गुफ्तगू में दो तीन दफा बात की कमीशन की, ये बताइए कि आज का सवाल ये है कि आप लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कमीशन से क्यों भाग रही है?
जी जी,
पनामा केस शुरू हुआ तो आप लोगों की हर बात कमीशन से शुरू हो रही थी, कमीशन पे खत्म हो रही थी। आज ऐसा क्या हुआ कि आपने बायकॉट कर दिया कि अगर कमीशन बनेगा?
बिलियन डॉलर क्वेश्चन। जब टी टी ओ आर्स बन रहे थे शुरू में, जब हमने जुडिशियल कमीशन की बात की थी, तो उस वक्त दो काम नहीं हुए थे। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की मीटिंग नहीं हुई थी जिसमें नैब, एफबीआर, एफआईए किसी ने भी हाथ खड़े नहीं किए थे, उल्टा उन्होंने पार्लियामेंटेरियंस को डांटा, क्या मैं आप बुला से कैसे सकते हैं।
ठीक
फिर सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग में उन्होंने आके ये नहीं कहा कि हम हम कुछ नहीं, हमारे पास कुछ नहीं है।
ठीक है,
फिर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इन इदारों की जरूरत क्या है, ये तमाम एक्टिविटीज नहीं हुई थी। जुडिशियल कमीशन की पहले बात थी। अब बात आती है कि आठ महीने इंतजार, हियरिंग्स हो चुकी, सुप्रीम कोर्ट के अंदर इनके वकील सरेंडर कर चुके, मनी ट्रेल नहीं दिखा सके, सबूत इनके पास कह रहे हैं सबूत हमसे, जो हमने सबूत दिए वो तो तमाम चीजें क्लियर हैं। और फिर आखिरी और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात,
सब कुछ होने के बावजूद फैसला नहीं हो सका है, लेकिन आप लोग कमीशन पे कह रहे थे, बिल्कुल ठीक है, लेकिन आप लोग कह रहे, Imran Khan ने कहा था कि कमीशन बा इख्तियार होना चाहिए, एक हाजिर सर्विस जज उसका सरबराह होना चाहिए जो तमाम इदारों के सरबराहों को बुला सके, अंदरून मुल्क बैरून मुल्क जो है तहकीकात कर सके।
नहीं देखें नाउमीदी कुफर गुनाह है पारिस,
अब क्या हुआ, अगर आज आप लोग मुखालफत नहीं करते तो आज सब कुछ हो जाता।
एब्सोल्युटली पारिस, एब्सोल्युटली हमने नहीं नहीं उस नहीं मुझे बताएं, ये जब टी ओ आर के हवाले से खान साहब ने कहा कि जुडिशियल कमीशन बने और वो पावरफुल जुडिशियल कमीशन हो और तमाम इदारों और इंटरनेशनल फॉरेंसिक टीम सारी बातें की थी ना पारिस, एक मिनट पारिस, यही कहा था ना, तो क्या मुझे बताएं कि जब पब्लिक अकाउंट्स कमेटी उसके बाद मीटिंग होती है और फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर वो तमाम इदारे कुछ नहीं करते और उनको बाकायदा उनकी क्लास ली जाती है और उसको भी छोड़ दें।
यू टर्न लिया आप लोगों ने, इसका मतलब ये है नून लीग कहती है आदत है आप लोगों की, मजबूर हैं आप। हम्म सर वो अदालत खुद बनाएगी ना। जी जी कहा था। हाँ
ये आखिरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, जब जब पांच जजेस ने पांच जजेस ने टी की बात की ना कि आप लेके आए वरना हम खुद बना के देंगे, तमाम एक्टिविटी हो गई।
टीओआर सुप्रीम कोर्ट खुद बनाती है। हाँ बिल्कुल
अगर थोड़ी सी डिले आ गई तो याद रखें इंशाअल्लाह नाउमीदी गुनाह है दे, लेकिन पाकिस्तान की मजलूम कौम सूद के कर्जे लेके यतीमों नादारों मिस्कीनों का माल खाया गया है, ये बेजान नहीं जाया जाएगा।
ठीक, यानी आपको एतमाद नहीं है फिर शायद सुप्रीम कोर्ट के ऊपर। महरीन साहिबा ठीक सर, मैं आगे जरा बाकी सबको शामिल कर लूं, लेकिन कहा यह जा रहा है क्या ये ज्यादा अच्छा नहीं था कि आप लोग कोई कोई मुखालफत करने के बजाय कोई टाइम फ्रेम दे देते, कोई डेडलाइन दे देते कि आप ये मुतालबा कर देते कि ये कमीशन अगर बन रहा है तो इतने में इसकी तहकीकात मुकम्मल हो जानी चाहिए, लेकिन आप लोगों ने ऐसा कुछ नहीं किया।
पारिस, जब पांच जजेस, देखिए एक तरफ पांच जजेस, पूरा बेंच है ना, एक तरफ एक जज, जब पांच जजेस ने तमाम एक्टिविटी कर ली, एक साहब चीफ जस्टिस साहब रिटायर हो रहे हैं ना, नया चीफ जस्टिस आएगा, उनकी डिस्क्रिप्शन है, उनके सामने तमाम रिकॉर्ड चला गया है, और अगर नया जुडिशियल कमीशन बनेगा तो उसमें तमाम ये चीजें जाएंगी, वहां पे फिर इनसे पूछा जाएगा।
जरा बाकियों को ठीक हाँ। बिल्कुल। ठीक है, हाँ। इस पे
अगर ये अगले खत भी ले आए किसी और शहजादे का भी, बट इनका मुकद्दर इंशाल्लाह रुसवाई है और ये रगड़े जाएंगे इंशाल्लाह।
हाँ बस जैसे शहजादों के खत आते हैं ऐसे क्या पता मनी ट्रेल भी आ जाए। इस पे बात करते हैं। महरीन साहिबा, आपके ख्याल में ये पैनामा केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गलती कहाँ की है? सुप्रीम कोर्ट में जाकर गलती की है या फिर आज कमीशन का बाइकआउट का फैसला करके गलती की है? और अब तक की जो सूरत हाल है, यानी कि इन 74 डेज में पैनामा लीक्स में आपके ख्याल में किसकी जीत हुई है?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अवाम पिस रहे हैं, जीत किसकी होगी?
हम्म
देखिए, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पहले दिन से ही मौक़िफ़ लिया था कि इस केस का फ़ैसला पार्लियामेंट में होना चाहिए और जो सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट आला अदालत है, उसकी बहुत जुरिस्डिक्शन है, बहुत पावर्स हैं, मगर अनड्यू सुप्रीम कोर्ट को इन मामलात में लाने से मैं समझती हूँ इंस्टीट्यूशन को भी प्रेशराइज किया जाता है।
जी। जी। हम्म ठीक
और जब फिर अपनी मर्जी के फैसले नहीं मिल सकते या आ जाते हैं तो वो फिर एक इबहाम सा रह जाता है।
हम्म।
आज तो Imran Khan साहब के जो कज़न हैं कादरी साहब, उन्होंने भी कह दिया है कि ये सुप्रीम कोर्ट में जो गए हैं ये ठीक फैसला नहीं है।
बिल्कुल गलत किया है, बिल्कुल कहा उन्होंने।
देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये मौक़िफ़ है और और पहले दिन से मौक़िफ़ है कि इस तरह के जो केसेस हैं जिसमें सिस्टम को जब तक चेंज नहीं किया जाएगा, सुप्रीम कोर्ट के पावर्स हों, नैब के पावर्स हों, एफआईए के पावर्स हों, इस तरह ये सिस्टम को चेंज करना है।
जी जी। सियासी केसेस। जी।
आपने पार्लियामेंट के अंदर पहले रिफॉर्म्स लेके आनी है, इलेक्शन इलेक्टोरल रिफॉर्म्स लेके आनी है, उसके बाद इन केसों के फैसले आते हैं।
यानी एक सदी और इंतजार करें।
मुझे बताइए कमीशन बनता है या बनता?
अच्छा महरीन साहिबा, अभी आपने जो बात की है, आपके ख्याल में पैनामा केस में आप जो फैसला है, अभी जो आपने बात की, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख्वाहिश के मुताबिक अब बेंच करेगा या नून लीग की ख्वाहिश के मुताबिक वो कमीशन करेगा या फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ख्वाहिश के मुताबिक ये फैसला पार्लियामेंट में होगा?
देखिए कमीशन बनता है या नहीं बनता? देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अवाम की जमात है और कुछ फैसले पार्लियामेंट में होना ज़रूरी है।
हम्म।
जो पार्लियामेंट भी मैं समझती हूँ कि मैं इसको पार्लियामेंट पे भी एक इल्ज़ाम ठहराती हूँ कि पार्लियामेंट क्यों अपने पावर्स दूसरे इंस्टीट्यूशंस को देती है और अपने आप को अंडर एस्टिमेट करती है।
ठीक।
नंबर एक। नंबर दो, जहां तक आपने कहा कि अब कोर्ट क्या करेगा, देखिए अब चीफ जस्टिस साहब रिटायर हो रहे हैं और उन्होंने कहा है कि मैं अब कोई केस नहीं सुनूंगा, तो ये केस अब पार्ट हर्ड नहीं है।
हम्म। ठीक। ठीक है। हम्म।
अगर ये केस पार्ट हर्ड होता तो जो नया चीफ जस्टिस साहब आ रहे हैं, ये उनकी मर्जी है कि वो कौन सा बेंच बनाते हैं, कौन से जजेस लेके आते हैं, यही वाले जजेस ले आते हैं।
हम्म। हाँ, वो तो कह रहे हैं ना दोबारा से समाअत होगी।
अब ये मैटर जो है वो शुरू शुरू से सुना जी, ये अब अगर ये चीफ जस्टिस जी जी
एक और बात महरीन साहिबा, एक और बात। जी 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 एक और बात, अभी आपने नए चीफ जस्टिस का भी जिक्र किया, आपने देखा कि मियाँ साहब ने जब नए आर्मी चीफ का तकर्रुर होना था तो दो तीन दिन पहले हमें नाम पता चल गया था कि कौन नया आर्मी चीफ होना है, लेकिन जो चीफ जस्टिस है सुप्रीम कोर्ट के, उनका जो तकर्रुरी है वो मियाँ साहब ने तकरीबन कोई बीस दिन पहले उसकी अनाउंसमेंट कर दी है। इसकी कोई खास वजह है? क्या इसका ताल्लुक कोई पैनामा केस से है या आपके ख्याल में मियाँ साहब को आजकल कुछ फुर्सत है जो उन्होंने जल्दी फैसला कर लिया है नोटिफिकेशन का?
नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि इस तरह की कोई बात को सोचना चाहिए और हर चीज़ के अंदर से एक नेगेटिविटी निकालनी चाहिए।
हम्म।
जजेस बड़े ऑनरेबल जजेस हैं और जजेस को भी ये फेसबुक के ऊपर और ये चीज़ों के ऊपर आप ख़राब कर रहे हैं, जी जी ये ख़राब करना ये मुनासिब नहीं है।
चीफ जस्टिस केस सुन रहे थे उनका। हम्म जी।
अगर जजेस ने ये बहुत अहम जिम्मेदारी जो उनकी नहीं थी और उन्होंने ले ली है, क्यों ली है ये तो वही बताएंगे, ये चीज उन्होंने ले ली है तो मैं मैं नहीं समझती कि उनको बड़े ऑनरेबल जजेस हैं, बड़ा ऑनरेबल इंस्टीट्यूशंस हैं और अपने इंस्टीट्यूशंस को अंडरमाइन नहीं करना चाहिए।
हम्म। ठीक है। जी। अच्छा, आपने हम्म हम्म
मगर मगर पाकिस्तान पीपल्स का ये मौकफ था कि इन इस तरह के केसेस को पार्लियामेंट में सॉल्व होना चाहिए, कमेटीज में सॉल्व होना चाहिए और जब तक जब तक पार्लियामेंट स्ट्रांग नहीं होगी कुछ भी नहीं निकलेगा।
पार्लियामेंट में बिल्कुल पीपल्स पार्टी शुरू से यही बात करी है। आपने कादरी साहब की बात की। हाँ ठीक, आपने जो कादरी साहब की बात की ना, मैं उमर रियाज अब्बासी साहब से फिर वहीं से सवाल शुरू करती हूँ। उमर रियाज अब्बासी साहब, कादरी साहब ने कहा कि Imran Khan को सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाना चाहिए था।
कादरी साहब इस बात की मुखालफत क्यों कर रहे हैं? क्या उन्हें पहले से पता था कि जो अदालतें हैं वो Imran Khan को वहां से कुछ नहीं मिलेगा, और अगर वहां से कुछ नहीं मिलेगा Imran Khan को, जो सुप्रीम फोरम है, तो फिर कहां से कुछ मिल सकता है?
<clears throat> बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इसका एक सादा सा जवाब तो ये है कि जुल्म बच्चे जन रहा है कूचा व बाज़ार में, अदल को भी साहिब औलाद होना चाहिए। अदल इस वक्त बांझ हो चुका है। प्रॉब्लम यह है कि जब मैं बात करूंगा हक की, सच की, इंसाफ की, रूल ऑफ लॉ की, गरीब की, तो या तो मेरी आवाज़ बंद कर दी जाएगी। हम यहाँ पर ब्रीफ केस से इतना डरते हैं कि उससे 50 परसेंट अल्लाह से डरें तो इस मुल्क में तब्दीली आ जाए।
अदल के बगैर सबूत के हो जाए, फैसले बगैर सबूत के हो जाए, आप क्या चाहते हैं?
पहली बात। दूसरी, देखें, एक शलवार पे सो मोटो हो जाता है, चौदह लाशों पे सो मोटो नहीं होता। जजेस ऑनरेबल हैं, कौम खुदकुशियां कर रही है। जजेस ऑनरेबल हैं, करप्शन का पैसा बाहर पड़ा है। जजेस ऑनरेबल हैं, फैसला कोई भी नहीं हो रहा। मुझे बताएं कहां जाए ये कौम?
बजाय इसके कि आप अदालत बजाय इसके कि आप अदालतों के हवाले से कह रहे हैं कि इन्हें कुछ नहीं मिलेगा, आप ये क्यों नहीं कहते कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सबूत पूरे मुकम्मल फराहम नहीं किए हैं, ये मुतमईन नहीं कर सके अदालत को अपने केस में?
जंजीरें अदल क्यों नहीं हिलती? नहीं, मैं नहीं नहीं ऐसा नहीं है। देखें सबूत, मैं मुझे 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 बताना, <clears throat> मियां मोहम्मद Nawaz Sharif साहब ने अपनी एक माजी की तकरीर में कहा था कि चोर जब चोरी करता है तो उसके बाद वो जायदादें अपने नाम पे नहीं रखता।
हम्म हम्म
वीडियो उठा ले, मियां जावेद साहब को भी पता होगा, आफरीदी साहब को भी, यही सेंटेंस है उसका।
हाँ जी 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 हाँ हम्म
दूसरी बात यह है, पार्लियामेंट किस चीज का फोरम है? अवाम के हुकूक की तर्जुमानी का।
हाँ
वो चीफ एग्जीक्यूटिव वहां पे फ्लोर पे अवाम के हुकूक की बात करता है, सेल्फ अकाउंटेबिलिटी की बात करता है।
ठीक है।
इसका मतलब है कि अगर सियासी बयान दिया पार्लियामेंट के फ्लोर पे मियां साहब ने, जो अवाम के राइट्स का फोरम है, तो दिल में कुछ है, जुबान में कुछ है। अगर दिल में कुछ हो, जुबान में कुछ हो, उसे क्या कहते हैं पूरी कौम जानती है। यानी हमारा प्राइम मिनिस्टर उस दर्जे पे आ चुका है कि वो पार्लियामेंट में अवाम के फ्लोर पे
नहीं, लेकिन कहा जा रहा है कि
पारस, एविडेंस पे मुझे एक मौका दे।
आके और बात करे, कोर्ट में जाके और बात करे, बाहर पब्लिक में जाके और बात करे। यहां तो हमने सुना था कि जुबान के दो रुख होते हैं, ये तीसरा रुख भी मियां साहब ने ईजाद किया है।
मसला है यहाँ पे, ये तो कहानी तो दादा पोते की है।
डॉक्टर ताहिरुल कादरी, डॉक्टर ताहिरुल कादरी इस उम्मत का, इस कौम का वो
पारस
अच्छा मेहरीन साहबा एक सेकेंड,
मसीहा है जिसने आज तक जितनी बातें पारस की हैं दुरुस्त साबित हुई हैं।
हाँ जी अच्छा
उन्होंने कहा था कि इस मुल्क के अंदर एहतसाब के बगैर शफाफ इलेक्शन नहीं हो सकता, रिफॉर्म्स के बगैर नहीं हो सकता।
बिल्कुल ठीक है। सवाल मेरा ये था जो अभी आपने बात की सर, मसला ये है
वो अदालत में गए थे, वो अदालत में गए थे, उन्होंने कहा था पॉलिटिकल प्योरिफिकेशन होनी चाहिए, नहीं हुई। अभी उन्होंने कहा, अभी उन्होंने कहा
अदालत से निकले कैसे थे? अदालत में काला कोट पहनकर गए थे और इफ्तिखार चौधरी ने उनको सुनने से मना कर दिया था।
वो एक आंख वाला इंसाफ था, एक आंख वाला, वो वो दो आंख वाला इंसाफ नहीं था, वो वो था, वो वो मुझे मुझे बता, आज वही इफ्तिखार चौधरी है जो कहता है रूल ऑफ लॉ नहीं है, वही मियां साहब के खिलाफ बात करता है।
उन्होंने कहा था ये ड्यूल नेशनल हैं, ये इनकी नीयत में मशकूक है, नीयत इनकी, याद है ना आपको? वही गुस्सा तो नहीं निकाल रहे आप लोग अदालतों पे?
उस वक्त उस काने की एक आंख बंद थी, उस वक्त उसे नजर नहीं आ रहा था।
बहरहाल बहरहाल सर ये बात छोड़ें, बात सर, सर ये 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 चलें, ये ये बात ना करें, थोड़ा सा आगे आगे आगे, ठीक है
ये कैसी बात करती हैं आप? नहीं, जिसने 700 दहशत गर्दों को छोड़ा, जिसने
पारस मुझे
ये
700 दहशत गर्दों को सीरिया भिजवाया,
एक जुमले की
ओके चलें, पर्सनल अटैक नहीं, पर्सनल।
जिसने बन्नू जेल तोड़ने वालों की जमानतें की, वो इफ्तिखार चौधरी है।
अटैक नहीं करना, जनरल बात कर रहे हैं, जर्नलाइज करके हम बात करते हैं।
पर्सनल नहीं हो रहा। मैं मैं एक जनरल कह रहा हूं, आइन की
मामला है दादा पोते का, जो दादा की विरासत थी पोते को मिल गई है।
करप्शन की, अच्छा सुनिए, मैं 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 अर्ज कर दूं, मैं कर रहा हूं करप्शन की,
नून लीग कह रही है कि मियां साहब को बीच में, तो मियां साहब को क्यों लाया जा रहा है? क्या पैनमा के मक्खन से मियां साहब को बाल की तरह बाहर निकाला जा सकता है?
पारस देखिए, देखिए पारस, अगर आप बात करते हैं ना,
देखे करप्शन की धुंध में, मैडम मुझे बात करने, करप्शन की धुंध में आइन और कानून की क्रैश लैंडिंग होती नजर आ रही है डॉक्टर साहब के बकौल।
जल्दी मुकम्मल कर लें। ओके
ये जो है वो लॉन्ड्री से ड्राई क्लीन होके निकलने वाले हैं।
ठीक है महरीन साहिबा, आप बात मुकम्मल करें, फिर मैंने मियां जावेद लतीफ साहब को टाइम देना है।
और इस मुल्क का मुकद्दर मुझे बताएं, जब तक अदालतें इंसाफ नहीं देंगी इस कौम के साथ यही ड्रामा होता रहेगा।
ओके ठीक है महरीन साहिबा, जरा शॉर्ट कमेंट, फिर मैंने मियां जावेद लतीफ साहब को टाइम देना है। जी
देखिए कमेंट ये है कि कहा जाता है कि डाउनलोड किया गया है, जो भी एविडेंस दिया गया है, अखबारी तराशे हैं, तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहिबा की तो गवर्नमेंट हटा दी गई तराशों के ऊपर, उस एविडेंस के ऊपर।
हम्म हाँ जी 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 बिल्कुल ठीक कह रही हैं। हम्म
और क्या कानून शहादत एक सौ चौंसठ में ये कहता नहीं है कि मॉडर्न डिवाइसेस और मॉडर्न जो चीज़ें हैं, मामलात हैं, उसको भी एक्सेप्ट किया जाएगा।
ठीक है, जरा यही जवाब अब मियां साहब से ले लूं।
देखिए इंसाफ को स्ट्रांग होना है और इंसाफ स्ट्रांग है।
हम्म
अगर, अगर ये चीज़ें ठीक तरह चलें, हमें किसी शख्स से मरूब बिल्कुल नहीं होना चाहिए। वो प्राइम मिनिस्टर है।
दोनों फरीक साबित नहीं कर सके हैं ना।
क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद साहब को फांसी लगा दी गई? क्यों लगा दी गई बगैर वजह के?
ठीक है
दो प्राइम मिनिस्टर सैक कर दिए गए। आसिफ अली जरदारी साहब ग्यारह साल जेल में रहते हैं, बीबी कोर्ट्स के धक्के खाती हैं। क्यों खाएं, क्यों खाएं, क्यों आखिर इस मुल्क में जमहूरियत को पनपने नहीं देते?
महरीन साहब, अगर आप लोगों के साथ ज्यादती होगी तो क्या इनके साथ भी हो जाए?
क्यों आखिर इस मुल्क का जो डिक्टेटर है वो बाहर जाके बैठा हुआ है? क्यों ये आपसी लड़ाई होती है और पता चलता है कि
हाँ
जमहूरियत किसको कहते हैं?
दोबारा वो दरवाजे मजबूत होने लगे हैं जो डेमोक्रेसी
थर में बच्चों के मरने को जमहूरियत कहते हैं?
आप इस सिंध गवर्नमेंट की बात करेंगे, बहुत सारी चीजें खुल के सामने आएंगी।
को पनपने नहीं देते।
अगर आपके साथ गलत हो गया तो क्या दूसरों के साथ भी अब होना
नहीं, फिर जमहूरियत की तारीफ बता दी।
नहीं तो आप करें, आप सौ दफा करें, वो सिंध गवर्नमेंट हो, वो बलोचिस्तान गवर्नमेंट हो, वो पंजाब की हो, मुझे मुझे इससे वो नहीं है।
चाहिए? मियाँ जावेद लतीफ साहब, जरा उनको टाइम प्लीज दे दूं मैं। ठीक ठीक, मियाँ जावेद लतीफ साहब,
मगर बात यह है कि गवर्नेंस कहीं पे भी हो, मामलात कहीं पे भी हो, वो ठीक होने चाहिए।
हाँ हम्म बिल्कुल आप सही कह रही है। मियाँ जावेद लतीफ साहब, ये क्या बात है सर, ये क्या वजह है कि Imran Khan हो या डॉक्टर ताहिरुल कादरी हो, कोई भी मियाँ मोहम्मद Nawaz Sharif साहब की मासूमियत पर यकीन करने के लिए तैयार ही नहीं। और महरीन साहिबा का भी कमेंट सुना आपने।
बात यह है पारस, ये Imran Khan हो, कादरी साहब हों या Sheikh Rasheed हो, बदकिस्मती ये है इस पाकिस्तान की कि ये माजी में देख रहे हैं कि माजी में कौन सी जमातें एस्टेब्लिशमेंट के हाथों इस्तेमाल होती रहीं।
जी। हम्म
अगर माजी से लोगों ने सबक सीखा है, जमातों ने सबक सीखा है, तो ये तासर देने की कोशिश करते हैं Imran Khan साहब आज खुद महसूस करके कि जनाब अदारों में और हुकूमत में कोई क्लैश है और वो ये तासर देने की कोशिश करते हैं कि उससे फ़ायदा उठाना चाहिए।
हम्म हम्म
इसीलिए कभी Dharna दे देते हैं, कभी कंटेनर पर चढ़ जाते हैं और फिर कभी जुडिशल कमीशन बनाने की फरमाइश कर देते हैं और फिर कहते हैं कि जनाब थर्ड अंपायर उंगली खड़ी कर रहा है।
जी
भाई खुदा के लिए इन चीज़ों से बाहर निकलो।
अगर आप अदारों पर एतमाद करना सीखोगे, अगर जिस तरह महरीन, एक सेकंड एक सेकंड पारस पारस एक सेकंड, अभी महरीन ने बात की कि कानून में सुकम है, मैं समझता हूं ठीक है कानून में सुकम है अगर, तो भाई रिफॉर्म्स किसने लेकर आनी है?
सर आप बातें कर रहे हैं, उतने आपको बरी भी तो नहीं करवा सके ना आप लोग। जी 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 प्लीज जी। हम्म
रिफॉर्म्स के लिए अगर PTI बाहर बैठकर बात करेगी, असेंबली में वो बात नहीं करेगी, तो रिफॉर्म्स कैसे आएंगी?
हम्म
और दूसरी नंबर पे मैं ये कह दूं कि ये कह रहे थे कि जनाब कोर्ट में केस ले जाने से कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, इंसाफ नहीं मिलेगा, तो भाई हम तो ये कह रहे थे कि अगर टीओआर पे हम सब मुतफिक नहीं हो सके तो पीपल्स पार्टी सेनेट में टीओआर का बिल अपना लेकर चली गई, हम असेंबली में लेकर चले गए।
हम्म। अच्छा सर आगे आप लोगों ने आज कहा, ठीक, मियां जावेद लतीफ साहब आप लोग कहते हैं कि
और अगर अगर आप किसी बात पर मुतफिक नहीं होगे, आपकी ख्वाहिश के मुताबिक तो फैसले नहीं हो सकते और ना कभी ख्वाहिश पर ये फैसले किए जा सकते हैं।
हम्म अच्छा सर अब अब एक सवाल, बिल्कुल ठीक है, ख्वाहिशात पे जज्बात पे फैसले नहीं होते हैं, ये बात आपकी ठीक है सर, लेकिन आज आप लोगों की जानिब से कहा गया कि Imran Khan की हठधर्मी की वजह से केस ताखीर का शिकार हुआ और मजीद हो रहा है, लेकिन कहा जा रहा है कि आप लोगों की हठधर्मी की वजह से ये केस वजूद में आया है। आप लोग पर्चियां और खुतूत सब कुछ ही ले आए कोर्ट के सामने, अलावा मनी ट्रेल के।
अच्छा, एक
क्या आइंदा जो समात है उसमें ये मनी ट्रेल भी कतरी शहजादे के खत की तरह आ सकती है सर?
ना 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 पारस मेरी बात सुन लें। पा, पारस खुदा के लिए, खुदा के लिए इस तरह अगर को लोगों को बाबर ये करवाने की कोशिश की जाए, हम भाई हम तो ये कह रहे हैं कि रोजाना की बुनियाद पर इस केस को सुना जाए।
हम्म
अगर हम ये कहते हैं कि रोजाना की बुनियाद पर सुना जाए, हम फिर भी तैयार हैं। अगर कमीशन बनाया जाए, हम उसके लिए भी तैयार हैं।
ठीक,
भाई अगर मुझे ये बताओ कि अदारों पर बद एतमादी का इजहार कौन कर रहा है?
वो कह रहे हैं तबाह कर दिए ना अपने लोगों को बिठा के, करप्ट करती हैं आपने इदारे।
अदार भाई अगर आप ये कहोगे कि जो मैं फैसला कर दूं वो कोर्ट अनाउंस कर दे, तो इस तरह तो नहीं हो सकता जी।
फिर जस्टिस बाकिर की रिपोर्ट पब्लिक कर दें जनाब, वो भी इदारों की रिपोर्ट है, जस्टिस बाकिर की रिपोर्ट।
कि, किस तरह? अच्छा इनको चुप कराए ना बाकी साहब अपनी बारी में
आप
वाह वाह वाह, ये दिल पे लगी है बात आपको, इसलिए दिल पे लगी है आपको।
बोले। बात यह है कि अभी आपने बात की।
मियाँ जावेद साहब, आप सारों को ही चुप करा रहे हैं।
आपका सवाल पसंद नहीं आया, ठीक है। मियां जावेद लतीफ साहब ब्रेक का वक्त हो रहा है, मनी ट्रेल आ जाएगी अगले अगली हियरिंग्स में?
अच्छा अच्छा मेरी बात सुन लो ना, ये बात अगर आपके दिल पे लगी है तो ये ताहिरुल कादरी साहब के मुतल्लिक, अच्छा नहीं नहीं पारस से एक सेकंड आप मुझे जवाब देने दे, एक सेकंड।
जी
अगर अब्बासी साहब ये बात दिल को लगी है तो अपने लीडर से ये भी पूछो कि कोर्ट ने उनके मुतल्लिक क्या कहा हुआ है कि ये सबसे दुनिया का झूठा आदमी है, कोर्ट ने इनके मुतल्लिक क्या रिमार्क्स दिए ये भी सुनो, कोर्ट ने
ये बाकिर नजफी आपको तीर की तरह लगा है, कुछ नहीं कहा हुआ, कुछ नहीं। आप आप झूठ बोल रहे हैं, आप झूठ बोल रहे हैं,
ब्रेक ले लें,
फैसला इनके मुतल्लिक क्या किया कि ये बद किरदार आदमी है, करेक्टर वाइज ये कैसा आदमी है, इसके मुतल्लिक कोर्ट के ये भी फैसले सुनो।
आप भी और आपका Nawaz Sharif भी झूठा है। आपकी तो आपके पास यही अल्फाज है, लोग मर रहे हैं, गुर्दे बेच रहे हैं, इज्जतें बेच रहे हैं।
क्या बात करते हो? ये कोर्टों के फैसले अपनी मर्जी अपनी
अच्छा सर मैं ब्रेक ले लूं
जावेद
पसंद से आ जाए,
जरा।
लतीफ साहब, लोग इज्जतें बेच रहे हैं, गुर्दे बेच रहे हैं लोग,
अपने हक में आ जाए तो उसको ठीक है, आपके खिलाफ आ जाए तो उसको।
अच्छा सर मेरा
लोगों को कैलपोल तक नहीं मिल रहा, डिस्प्रिन नहीं मिल रही,
आपका वतीरा ये है, Imran Khan का, ताहिरुल कादरी का,
हम्म
खुदकुशियां खुदशोजियां हो
Sheikh Rasheed का एक
सब जानते हैं,
रही हैं जावेद लतीफ साहब।
ही वतीरा है। इनका मकसद ही ये है
सब पता है इन्हें, सब पता है इन्हें।
ये पीआईए की अभी क्रैश क्रैश हुआ जो, ये
कि अदारों पर बद एतमादी करो, अदारों पे काम
ठीक है
कौन
करने वाले
सर मैं
जिम्मेदार है?
लोगों की
जरा ब्रेक ले लूं और
आपने चेयरमैन लगा दिया, आपको शर्म
तज़हीक करो, और इस तरह काम नहीं चलता,
एक मिनट
आनी चाहिए।
ना इस तरह अदारे चलते हैं, ना इस तरह रियासत चल सकती है।
सर जरा ब्रेक ले लें, ब्रेक के बाद मैं आपको बताऊंगी कि आपने कहा इदारे
आप लोगों के जनाजों पे भी सियासत करते हैं, लोग गुर्दे बेच
शर्म आपके शर्म
कैसे करप्ट
रहे हैं,
आपके लीडर को नहीं आई आज तक,
हुए हैं, जरा इस पे बात करते हैं।
आपको शर्म आनी चाहिए।
शर्म आपके लीडर को आज
अच्छा सर आपस में नहीं छोड़ें,
ये आपका लीडर
तक नहीं आई।
ब्रेक लेते हैं।
क्या लीडर है? वो सारा पैसा अवाम का, हमारी टैक्स की पैसा,
आप आप अपनी अपनी जुबान को लगाम दो,
वजीर आजम है,
ये सबसे बड़ा चोर है जो बाहर जाके खा गया है।
आप अपनी जुबान को लगाम दो कि
इलेक्टेड वजीर आजम
इस
किसी
है,
कौन सा वज़ीर
को काना कहते हो,
हैवी मैंडेट के साथ आए हैं।
आज़म? केड़ा
मैं ब्रेक ले लूं,
उससे भी माफ़ी मांगो जिसको काना कह रहे
मैंडेट? करप्शन का
ब्रेक लेते हैं,
हो, उससे
मैंडेट, रायविंड
देखते रहेगा न्यूज़।
माफ़ी मांगो।
का मैंडेट?
अच्छा शहरयार आफरीदी साहब, इनकी मनी ट्रेल कहाँ है सर? क्योंकि हर बात हर चीज़ पे तो नून लीग ये कहती है कि हर चीज़ खुली किताब की तरह आया है, कुछ छुपाया नहीं, पर्दा नहीं डाला। तो सर आप लोग वो खुली किताब क्यों नहीं पढ़ सके? और क्या ख्याल है मनी ट्रेल भी आ जाएगी कतरी शहजादे की तरह करीब अगली समात में?
देखें देखें, <laughs> ये बड़ी बदकिस्मती है पारस, बड़ी बदकिस्मती है। आम आदमी के लिए तो कानून है, पकड़ भी है। बीस साल बाद भी अदालत फैसले करके क्या क्या एग्जाम्पल सेट हुए हैं।
हम्म, बिल्कुल।
जुवेनाइल में चले जाएं, ऐसे ऐसी आपको एग्जाम्पल्स मिलेंगी कि हम आपको बतौर इंसान अपने आप से नफरत होनी शुरू हो जाएगी।
शर्म आएगी। हम्म
मेरी मुझे समझ से एक चीज बालातर है।
हम्म
मैं आपसे दो चीजें पूछना चाहता हूं।
जी
नंबर वन, आपकी कोई फैक्ट्री है या शॉप है और आपने जब मुझे हैंड ओवर की एज ए चीफ एग्जीक्यूटिव, आप मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, और साल बाद आपको पता चले कि जी मैं कर्जा भी ले ली है और आपकी प्रॉफिट में भी कमी आ गई है, आप मुझे साल बाद जब आप आएंगी दोबारा मुझे रखेंगी?
जी हम्म जी हम्म नहीं,
Number one. Number two, chief executive of a state, prime minister की मिसाल एक बाप की होती है, ठीक है जी। एक प्राइम मिनिस्टर और उसका खानदान दुनिया के उमरा में शामिल है और मुल्क और कौम के लोग भीख मांग रहे हैं, क्या वो कौम उसको दोबारा प्राइम मिनिस्टर बनाएगी?
नहीं।
ये दोनों एग्जाम्पल पाकिस्तान पे फिट होती हैं।
मुल्क कंपनी की तरह नहीं चलता ना, आइन के मुताबिक चलता है। लेकिन
देखिए मेरी बात सुने, कानून और आईन बनाने वाले इंसान है ना, कोई इल्हामी किताब तो नहीं है।
बिल्कुल हैं।
जब इंसान कानून बनाए कि इंसाफ, rule of law, nobody is above law, तो मेरा आज सवाल यह है कि जब सुप्रीम कोर्ट पूछती है कि ये पैसे किधर से आए, ये पैसे को आप जस्टिफाई करें, तो 1980 के बारे में वो ये कहें कि जी वो तो कोई सबूत नहीं, कोई फैक्ट्स का जमाना नहीं, तो कोई कुछ नहीं। अब मुझे बताएं कि जब प्राइम मिनिस्टर ने कहा था कि 1980 के हवाले से हमारे पास तमाम सबूत हैं, वो सबूत सुप्रीम कोर्ट को ओनस ऑफ प्रूफ, सबूत देने डिफेंडेंट के काम है, जो कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा, वो उन्होंने पेश नहीं किए। अब मेरा सवाल ये पारस आज नैब के हवाले से, आज एफबीआर के हवाले से, आज हमारे जो फाइनेंशियल जो एनुअली जो टारगेट्स हैं उनको अचीव करने के हवाले से, ये किस खाते में लोगों को कहेंगे कि आप टैक्स भी जमा करें और फिर लास्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट कि आप जो है आपकी पकड़ होगी अगर कानून की खिलाफ वर्जी करेंगे।
जी, हाँ ठीक।
पारिस वो प्राइम मिनिस्टर जो कहे कि जी जियाउल हक
पारिस
सर एक सेकंड,
साहब का मिशन मैं जारी रखूंगा, वो लोग नहीं,
पारिस मैंने इंटरप्ट नहीं किया कभी,
आप बहुत अच्छी बात करें,
मियां साहब मैं मैंने मैंने इंटरप्ट नहीं किया
लेकिन इसका जवाब मैं जरूर देना चाहता
आप
मियां
हूं।
बहुत अच्छी बात करें। ये बातें कहाँ करने की हैं?
जी,
पार्लियामेंट में करने की हैं या सुप्रीम कोर्ट में करने की हैं?
एक्सेलेंट पारिस, एक दफा फिर मैं आपको अप्रिशिएट करता हूं। जब चार हलकों के हवाले से साल से ज्यादा टाइम लगाते हैं, टीओआर्स के हवाले से सात छह माह ये रगड़ते हैं, पीपल्स पार्टी तमाम ऑपोजिशन इनको कहती है।
ढाई साल इसमें जी।
अब मैं आपको एक सवाल कहता हूं आखिर में, प्राइम मिनिस्टर साहब तमाम चीजों को छोड़ दें, प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो अपने खिताब में कौम को कहा था और the floor of the house वो भी कौम को खिताब था कि मेरे पास 1980 की तमाम कागजात हैं, तो सुप्रीम कोर्ट को तो नहीं पेश किए उन्होंने।
हम्म
जब वो पेश नहीं किए तो it means या उन्होंने उस वक्त झूठ बोला या आप झूठ बोल रहे हैं।
पारस मैं जवाब दूंगा,
तो अब जब अगर वो झूठे साबित हुए, वो कैसे प्राइम मिनिस्टर रह सकते हैं?
ठीक, मैं
मेरा प्राइम मिनिस्टर अगर झूठा हो कैसे रह सकता है?
हम्म
मेरा सवाल ये है। और लास्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट,
बिल्कुल सही कह रहे हैं,
हम्म
ये कौम अगर कौम
अगर झूठे साबित हो तो।
हाँ साबित नहीं हुआ ना।
अच्छा इसके लिए देखें दो और दो चार होते हैं ना।
हाँ ठीक, जरा जी
जब आपने कहा कि मेरे पास सबूत हैं, आपने सुप्रीम कोर्ट में
हाँ
अब मेरा ख्याल है
मनी ट्रेल नहीं दिखाया, तो इसका मतलब क्या?
ठीक है, जरा
और वकील क्या कहते हैं हमारे पास सबूत नहीं है,
मुझे
हाँ
तो कौम को आपने क्या बताना है?
इस
तो it's an open and shut
Paras दो मिनट के लिए,
इसका मतलब
case. खुदा के लिए इंसानी बुत परस्ती खत्म हो।
आप पहले से ओपन शर्ट के कह रहे हैं इसको सर, लेकिन इसका मतलब ये कि कुछ साबित नहीं हुआ है अभी तक। ये
पारस
कैसे नहीं?
बातें करने में तो ठीक है, लेकिन अदालत अभी हमने पहले कहा जज्बात पे ख्वाहिशात पे फैसले नहीं करती,
देखें पारिस एक चीज, पारिस एक चीज, पारिस पारिस एक चीज, पारिस
मुझे
जरा दूसरों को मौका।
एक चीज, एक चीज, जब आप इधर प्रोग्राम करने आई और आप कराची से आती हैं
जी।
मुझे
और आप ये सोचे कि खुदा ना खास्ता
नहीं, मैं इधर ही रहती हूँ।
काफी
जहाज क्रैश ना हो जाए, गाड़ी एक्सीडेंट ना हो जाए, आप इस मकाम पे पहुंचेंगी।
नहीं, बेशक बेशक।
तवक्कल अल्लाह, हमें होने का यकीन अल्लाह से है, हम लगे हुए हैं, मेहनत करते रहेंगे।
फैसला क्या आया, फैसला मैटर करता है मेहरीन साहिबा।
देखिए फैसला फैसलों पे ना जाएं, फैसले एक चीज याद रखें,
तो आप
जाना पिंडी है और
आज आपके
मैं
आप सुप्रीम
कौम में
पारस एक
प्रोग्राम कराची जाने
कोर्ट में क्यों
लोग
आओ।
गए फिर?
पारस पारस एक सेकंड,
अनटचेबल्स लोगों को कटहरे में खड़ा कर दिया गया है,
ओके ठीक जी मेहरीन साहब जी जी जल्दी से जवाब।
मैंने दो दो जुमले कहने दो जुमले कहने दो जुमले कहने के मौका दे।
जी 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 मियां साहब जल्दी प्लीज। जी
एक तो एक तो इन्होंने पारस एक, एक तो इन्होंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर जो है वो अमीर हो गए।
हाँ
भाई हुकूमत में आने से पहले अगर फकीर थे तो अब अमीर हो गए हैं तो उनको सजा मिलनी चाहिए।
हम्म
और आप आप दूसरी बात इन्होंने ये बात कही कि सबूत, अगर परवेज मुशर्रफ के दौर में
पांच हजार टैक्स देते थे,
ठीक
जब उन्होंने कब्जा किया इनके घरों पर भी तो तमाम सबूत उठा के लेकर इनके जहन में यही बात थी कि कोई
हम्म
तो उसके बाद तो फ्लैट्स लिए हैं बकौल इनके, वो पैसा किधर से आया?
सबूत मिल नहीं सकेगा। 2012 को हमने लाहौर हाई कोर्ट हाई कोर्ट में
चलें
<laughs> ये तो खुद अपने कॉन्ट्रडिक्शन कर रहे हैं।
केस किया, नैब को नैब को जुर्माना हुआ कि इनके जो हैं सबूत वो वापस किए जाएं, डॉक्यूमेंट्स वापस किए जाएं।
पारिस
ठीक है
ये है वो असल बात।
मेरा भी साहब से सवाल है,
ये
सर बहुत
अगर मुशर्रफ साहब ने अगर मुशर्रफ साहब ने इनसे सारा कुछ ले लिया था तो इन्होंने 2006 में ये तमाम चीजें खरीद
जो ये बात बात जो बात करते हैं हकीकत ये है कि इनके इल्म में है कि परवेज मुशर्रफ के दौर में तमाम रिकॉर्ड
फरहान, मैं
ली, ये पैसा
जो है
एक एक करके
चलें
किधर से आया?
परवेज
जरा जरा
करें, बात समझ
Sharif ने कब्जे में ले
महरीन साहिबा से,
नहीं आ रही।
लिया था।
जरा महरीन साहिबा,
अब जो सबूत हमारे पास है वो हम सबूत दे रहे हैं।
कब देंगे?
महरीन साहिबा आप इस पे क्या कहना चाहेंगे?
उस दिन तो दिए नहीं।
पारस किस
जी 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 महरीन साहिबा, टाइम थोड़ा सा कम है जी।
देखिए बात देखिए बात यह है कि ये कितनी अफसोसनाक बात है कि कौम के कितने मसाइल हैं और प्राइम मिनिस्टर वहाँ उनकी टीम के सारे मिनिस्टर्स के कोर्ट में रोज़ बैठे होते हैं नंबर टाँकने के लिए, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं।
हम्म हम्म
कोई अवाम का इनको ख्याल हो, कोई एजुकेशन का, पानी का, बिजली बंद है, मंगला का प्रॉब्लम है, मगर सारे के सारे यहाँ पे लगे हैं, बाकी कोई काम पे है ही नहीं। मतलब जो चोरी डाका अगर नहीं हुआ तो बता दें, इस मामले को ख़त्म करें खुदा के लिए। मैं तो रिक्वेस्ट करती हूँ प्राइम मिनिस्टर साहब से कि खुदारा आप पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, बड़ी ऊंची और इज्जत वाली जगह पे, इस मामले को वंस फॉर ऑल।
जी हम्म
आप देखें कोरिया में आज क्या हुआ, हेड ऑफ the state को कितना बुरी तरह से इम्पीच भी किया गया और लोग और लोग भी उनके खिलाफ हैं। बजाय इसके कि इस मामले को बहुत ऊपर तक आप लेके
And he is not
ठीक।
जाएं और मजीद और ख़राब हो जाएं।
directly involved.
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाली बात आज कहते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी एक मेच्योर सियासतदान है जिसने पहले दिन कहा था कि पार्लियामेंट के अंदर जो हमारा बिल है उसको आप मंजूर करें।
महरीन साहिबा जो बात आपने की है, हाँ उन्होंने वजीर आजम बनने का आज़म जाहिर किया है, अच्छी बात है,
अगर चौबीसवीं
Parliament में प्राइम मिनिस्टर आते हैं,
लेकिन
चौबीस तरमीम जो है, सुने मेरी बात सुने, वजीर आजम है या नहीं है
कोरम पूरा होता है।
Imran Khan आते हैं, सिक्स परसेंट है अटेंडेंस अभी तक उनकी।
आप बात सुने, अगर ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट हो
एग्री एग्री।
जी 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 महरीन साहिबा, जी जी आप ही की सुन रहे हैं, जी जी सुनाइए।
सकती है, पारस मेरी बात सुनेंगी आप? पारस मेरी बात सुनेंगी आप? देखिए देखिए अगर चौबीसवीं तरमीम एकदम आनन फानन मंजूर की जा सकती है तो इनको किसी की जरूरत नहीं है।
जी
बेहतरीन रिफॉर्म्स लेके आए,
हाँ
चौबीसवीं तरमीम
कंसल्ट करें, वो जुडिशल
वो भी
एकदम आनन फानन
हो, वो
तो अभी याद आ गई इनको, आपके
मंजूर नहीं हुई। आपके दौर में
इलेक्शन कमीशन की हो,
दौर से ज़ेरे बहस
पांच
वो नैब की हो,
थी
साल पुरानी ये तरमीम है,
वो एफआईए की हो।
लास्ट कमेंट।
खुदारा चलें, हमारे दौर में
पांच साल पहले की ये करारदाद है।
ये हालात देखते हुए लग रहा है कि ये सब अब दोबारा सड़कें मुंतजिर हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भी।
जो हुआ हो गया, आप बैठे ना, तीन साल तीन साल हो गए हैं, तीन साल हो गए, आप कुछ करें।
जी
मैं ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि आपने सड़कों की बात की है। हमारा अलमिया है कि जिस मुल्क में एक कातिल वज़ीर आज़म बैठा हुआ है, जिसके दामन पर चौदह मासूमों का खून है, दो ख़वातीन का, जिस मुल्क में वज़ीर कानून, सूबाई वज़ीर कानून कातिल हो, तो हम अपने बच्चों को क्या प्रेसिडेंट पारस सेट करने दिए जा रहे हैं कि जो बंदा मारे वो वज़ीर कानून, जो फेक डिग्री होल्डर है वो वज़ीर तालीम।
हम्म सर आप क्या बात करें, मियां Nawaz Sharif के बाद अब देखें आप बिलावल भुट्टो जरदारी अज़म रखते हैं वजीर आजम बनने का, क्या पाकिस्तान की सियासत दोनों पॉलिटिकल पार्टीज के गिर्द घूमती रहेगी?
देखें आप मुझे आज एंकर हैं, दिल पे हाथ रख के पारस जहांजेब इस कौम को एक बात बता दे, आज एहसान कर जाए पारस जहांजेब, मैं हाथ जोड़ के कहता हूं, आज मुझे पारस बता दे कि क्या जमहूरियत की तारीफ खुदकुशी है, क्या जमहूरियत खुदसोजी का नाम है, महंगाई का नाम है, क्या जमहूरियत गुर्दे बेचने का नाम है, क्या जमहूरियत अपनी इज्जतें लुटाने का नाम है, बिजली के बिल देने का नाम है, गैस के बिल देने का नाम है, जमहूरियत महंगाई का नाम है, जमहूरियत किस चीज का नाम है?
जी जी नहीं हम्म
ये तो जबर वाली जमहूरियत है जिसने लोगों की जहन्नम बना दी जिंदगी। और आज मैं एक बात कह दूं, ये पाकिस्तानी कौम कब्र में जाएगी जब तो फरिश्ते भी कहेंगे इन पर तो अजाब पहले हो चुका है, ये भुगत के आ रहे हैं, इन्हें बिला हिसाब किताब जन्नत में जाने दिया जाए।
ठीक, टाइम खत्म हो गया। उमर आज़म अब्बासी साहब, महरीन अनवर राजा साहिबा, मियाँ जावेद लतीफ़ और शहरयार आफरीदी साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। अपना अपने मुल्क का ख्याल रखिएगा। पारस जहांज़ेब को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने।